पित्रो मैं मदन दिवारी सभी दर्सकों को नमस्कार गरता हूँ ये जो आज आप और हम दिन देख रहे हैं ये साइद कभी किसी ने सोचे ना होंगे ये दिन भी हमें आज देखना बढ़ रहे हैं संकट की ये घड़ी है महामारी का ये समय है आज विश्विष्त्री है महामारी ने हमें घेर रखा है आज इसमें छोटा हो बड़ा हो अमीर हो गरीब हो या जाती धर्म का कोई भेद भाव किसी भी परकार कर नहीं है ये जो कोरोना संक्रमन है ये सब के लिए घातक है देश के लिए घातक है छोटे से छोटे परिवार के लिए घातक है और सबसे ज़्यादा घातक है कि ये एक ऐसे विमारी है जो छुआ छूत से ही इसका को बढ़ावा विलता है हम लगातार देख रहे हैं प्रशासन तंत्र, सासन तंत्र, मीडिया तंत्र के कर्मी, स्वास्य भाग का पूरा अमला समर्पन भाव से लगा हुआ है देश को बचाने में, समाज को बचाने में, जिल्यों को बचाने में, घर को बचाने में और हर हर ब्यक्ति को बचाने में आज इन सभी को मैं सेलूट करता हूँ जैहिंद की भावनाओं के साथ मैं बोलना चाहता हूं कि आज ये वक्त हम और आपको करोना जैसी महामारी से लड़ ले और एक ता के सूत्र बधने का है आज जाती धर्म बरग विशेश इन सब बातों को इग्नोर करते हुए आपको और हमें एक ता के साथ अखंडता के साथ हमारे देश को हमारे परिवार को हमारे घर्म को और हमारे देश के भविश्य को सब को बचाने के आजव शक्ता है सायद कभी किसी ने ये सोचा नहीं हुआ कि ऐसे भी दिन हमें देखने होंगे कि हमारे पास सब कुछ होते हुए भी हम किसी चीज का इस्तमान नहीं कर सकते जरा सोच ये कभी कि आपने ये सोचा था कि हमारे पास गाली होगी लेकिन हम सलकों पर नहीं जा सकते हमारे पास घर है सडके हैं लेकिन हमें घर के अंदर रहना है हम सडकों पर नहीं जा सकते हमारे पास सारी ववस्था हैं जो हमने संजित कर रखी हैं लेकिन हम उनका इस्तमाल नहीं कर सकते जो भी इस्तमाल कर सकते हम सिर्फ अपने घर के अंदर इस्तमाल कर सकते हैं देश, काल और परिस्टी किस इस्टी में लाकर खड़ा कर दे इसका साक्षात हो धारा ने दी हमें देखने को मिल रहा है तो आज ये विश्विश्तरी महामारी है जिसको आप और हम महसूस कर रहे हैं और कहीं न कहीं हमें दी बात करें तो भाय के बातलम हैं कहीं न कहीं डर भी इस बात का लेकर हमें ब्यापत है आज हर परिवार, हर घर इस संकट से बचने का प्रयास कर रहा है और आज जो इस जिम्मिदार सासन तंत्र है, प्रसासन तंत्र है या सौसे भाग का तंत्र है मीडिया तंत्र सबसमर प्रभाव से लगे हुए कि किसी भी हाल में इस महामारी के इस कोरोना संकट से हम लड़कर जीतेंगे और सब के मनुवल को मैं दे आज नजर आ रहा है इसकी अधिस अभी छाय की जाएं तो पूर्ण रूपे ड़ी समझ में आ रहा है कि हम इस जंग को जीतेंगे इसके पई नाम हमें आज दिखने भी लगें आज विस्व की इस सिति करें विस्व के अनिक देशों के हाला बत्ते बत्तर होते चले जा रहा है लेकिन वहीं हम बात करते हैं हमारे हिंदुस्तान की तो हिंदुस्तान की सितियां आज दूरदरसिता के चलते प्रशासने टीक दूरदरसिता और जंता की समरपण के चलते आज हम देख पारहे कि हमारे आख्ले उसे सिती में नहीं है जिसे सिती में होना थे अन्य देशों में हैं यदि हम थोड़ी मिला परवाही को ताही बरते तो मुझे लगता है कि आज हम का हर परिवार कहीं न कहीं किसी न किजी चीज को लेकर दुखित होता है लेकिन आज हम सिर्फ हमारे वीज़ भैवे आपतों और मुझे लगता है भैवेन हो ना प्रीथ भै होना भी चाहिए परिस्तियां ऐसी बनी हुई है आप स्वयम विचार करिए कभी ये वक्त था कि हमें पॉजिटिव अच्छा लगता था लेकिन 2020 में आज हमें पॉजिटिव सुनकर ही हमारे रोंक्ते खड़े हो जाते हैं दिल देहल जाता है हम हर समय सोचते थे की पॉजिटिव सोच पॉजिटिव विचारधारा पॉजिटिव वर्क की परमप्राएं चला करती थी 2019 को हम कह सकते हैं लेकिन 2020 में आज हमें पॉजिटिव सब्द ही देसत भरा सब्द लगने लगा है हमें लगता है कि आर कि नगेटव पॉजिट पाई नहां है आज मीडिय की प्रोफाइल आप देख पा रहे हैं लगाता प्रोफाइल मेरे लगए जाता जिरो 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 rouge नेगेटिव कि और हमें बढ़ना पड़ रहा है यह समाय धेसकाल और बरतमान की परिस्ट यहाँ है तो इश्वर की मार है कहीं न कहीं आज यह पूरे विस्व में है पूरे यदि हम बात करते हैं तो मृत्ती लोक में है तो आज आपको और हमको समल के चलने की आउशक्ता है और इश्वर आराधना से बड़ा कोई सक्त है नहीं इश्वर को मानते चलिए इश्वर हमें संकर से होवारेगा आपको और हमको सब को मिल के चलना है पहले 21 दिन का लॉक डाउन था अब वो 19 दिन का है यह 40 का अकड़ा है मुझे लगता है आपको और हमको सब को मिल के पार करना चाहिए आज हमारे देश के जिम्मेदार प्रधान मंत्री उन्होंने भी आपसे करवध प्रातना किये और जितने भी जिम्मेदार जन परते दिये हैं प्रसासने का दिकारी हैं या मेडिया के जो भी जिम्मेदार पर से लगतार रेविदन कर रहे हैं कि आप घरों में रहे हम आपके लिए सलकों पर हैं और हम आपको सलकों पर रहकर सुरक्षित रखना चाहते हैं हमारे देश को हमारे देश के भविश्य को हमारे देश की परिस्टियों को बस आपको साथ देना है कि आपको अपने घर के अंदर रहना है हम आपको पल-पल की अपडेट देने का प्रयास कर रहे हैं आप भी देख रहे हैं सारा मीडिया तंत्र देश का पल-पल की रिंपोर्टिंग करके आपको निविदन के साथ वस्तुषी से अवगत करा रहा है क्योंकि हमारा कर्तब है हमारी जिम्मेदारी है हम अपनी जिम्मेदारी से भाग नहीं रहें हम अपनी जिम्मेदारी को कर निर्वान बड़ी कुसलिता के साथ अपने आपको भी हम बचा कर रहे हैं क्योंकि हमें अपना हमारा भी परिवार है वाstände हमारा धार है हमें भी सब देखते हुए कार करना पड़ रहें लेकंत हम भी अधिक स्थी एदिक समय अपने घरों में देते वह और क्योंकर हमारी जिम्मदारी के न barbecue यह में कर ना है तो उससे जिम्मदारी के सांथ और आपसे बारबार निविदन कर रहे हैं कि आप भी देश के लिए समर्पित भाव से राश्ट शिवा को और देश में आम जन के समर्पण के चलते आप भी अपने घरों में रहें सुरक्षित रहें, खुस रहें अपने परिवार के जो बुजर्ग हैं और जो बच्चे हैं, क्योंकि बुजर्ग हमारी विरासत हैं, हमारी धरोवार हैं वह ही हैं, बच्चे हमारी देश का भविश्य हैं इन दोनों पर भी आपको बेहत ध्यान देने के आउशक्ता है इन दोनों के स्वास्त को आपको ध्यान देना होगा आपके छेत्रों में जो भी अनियंतर बाहर से आने वाले लोग परवीश कर रहे हैं इनकी भी जानकारी आप जिला प्रसासन को दें जिससे की किसी प्रकार के कोई संकट ना बढ़ पाए आप सबका सहयोग लगातार मिल रहे है लगातार मिलता रहेगा इसी अभी लाजा के साथ नमस्कार जैहिए